Question number fifty seven, question number fifty seven में एक व्यक्ति दो कंप्यूटर को प्रत्येक दो कंप्यूटर को प्रत्येक को अट्ठाईस हजार दो सौ पचास रुपए में बेच देता है, ठीक है, बेच देता है, बेचता है। अब जिसमें से एक पर सोलह परसेंट का लाभ प्राप्त करता है। पहले एक पर क्या करता है, सोलह परसेंट का उसको लाभ होता है, प्रॉफिट होता है, ठीक है, प्रॉफिट, ठीक। अगले सोलह परसेंट पर दूसरे सोलह परसेंट, यानी ये दो वस्तुएं थी, दूसरे एक पे लाभ होता है दूसरे पे हानि होती है, सोलह परसेंट की उसको हानि हो जाती है, लॉस हो जाता है। तो अब क्या है, उसके प्रतिशत लाभ या हानि को ज्ञात कीजिए। आप देखते हैं उसको प्रतिशत लाभ हुआ है या हानि हुई है, लाभ हुआ है या हानि है, जो भी हुआ है उसे हमें निकालना है। तो क्या निकालना है, परसेंट में ही निकालना है कि प्रतिशत हानि या लाभ हुआ है। तो इस कंडीशन में जब ये होता है सोलह परसेंट, यानी उतने का ही लाभ हो रहा है उतने का ही हानि हो रही है, यानी एक्स का ही लाभ हो रहा है और एक्स का ही हानि हो रही है, तो हमेशा हमें क्या होती है, लॉस ही होता है, हमेशा लॉस होता है। अगर उतनी की हानि हो रही है उतने का ही लाभ हो रहा है तो हमेशा क्या होगी, हानि होगी। तो इसके लिए सीधा सा शॉर्टकट मेथड होता है, क्या होता है कि सोलह परसेंट है तो ए स्क्वायर अपॉन हंड्रेड कर दें, उतने का क्या होगा, लॉस हो जाएगा। तो इसमें एक कितना दिया हुआ है, सोलह दिया हुआ है, सोलह इंटू सोलह बटे सौ, इतना कर दो। अब सोलह का क्या होता है, सोलह का स्क्वायर, सोलह का स्क्वायर होता है दो सौ छप्पन बटे सौ। अब ये कितना हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव सिक्स, इतने की हमें हानि हो जाएगी क्योंकि इसमें हमेशा हानि होती है। तो आंसर क्या होगा, answer B, option B is right answer.